हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने IQZ6 Android वाइल फोन में आप जो है Adaptive Brightness Setting को आप Enable कैसे कर सकते हैं यानि कि On कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये Adaptive Brightness Setting जो है इनेबल होने के बाद ही Setting कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वालों तो चलिए आपे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में setting page आपको open करना है ठीक है setting page को open कर लिजी अपने phone में setting page में आपको नीचे आना है यहाँ पर आपको option मिल जाएगा यह display and brightness इसे आपको select करना है ठीक है अब आपको display and brightness के इस page में आपको option मिलेगा adaptive brightness ठीक है यह जो आपके मुवाइल phone में इसे आपको अपने हाथों से अज़ेश्ट नहीं करना है जब आप इस adaptive brightness setting को on कर देते हैं तो क्या होता है कि आपके मुवाइल phone जो आटोमेटिक इस brightness level को adjust करता है का मुवाइल phone ठीक है कैसे करता है कब करता यह आपको बताज़ेता हूँ आपके मुवाइल phone के चार और कैसा environment है कैसा परियावर रहन है आपके वह फोन चार और उसके ऊपर यह depend करता है ठीक है जैसे आप अपने mobile phone को जो है न light में लेके जाएंगे रोशनी में लेके जाएंगे चाए वो bulb की रोशनी है चाए वो सूरज की रोशनी है उसमें क्या होगा आपके mobile phone का brightness level जादा हो जाएगा ठीक है और जैसे आप अपने phone को अंधेरे में लेके जाएंगे ना तो आपके mobile phone का brightness level कम हो जाएगा ठीक है ये उसके उपर depend करता है कि रोशनी कितनी जादा है क्योंकि bulb की रोशनी जो है इतनी जादा नहीं होती जितनी सूरज की होती है ठीक है बलब की रोशनी में थोड़ा सा थोड़ा जादा आपका brightness होता है ठीक है यह सेटिंग ना इस तरह के से काम करती है इनेवल होने को बाद अडेप्टिव डैटने सेटिंग ठीक है